नमस्कार टीनन टॉंटीफोर न्यूज में फिर एक बार आपका सुआगत है हम हैं आपके साथ रियाज शेक टीनन टॉंटीफोर न्यूज दोस्तों अगर हमारे घर में किसी की तबियत खराब होती है या कोई हमारे परिवार में बीमार पड़ता है तो हमें भगवान अल्ला इश्वर याद आता है अगर उसके बाद कोई आता है तो वो है डॉक्टर हमारे भारत में हमारे हिंदुस्तान में डॉक्टर को भगवान का रूप कहते हैं वो डॉक्टर जो मरीज को बचाने की पूरी पूरी कोशिश करता है तो आई आज हम चलते हैं ऐसे हॉस्पिटल में जहां गरीब होगी लिए जो इसकी में है वो किस तरीके से इसकी में बैट सकते हैं और क्या-क्या डाकुमेंट्स लग सकते हैं ये सारी चीजे सारी बात करेंगे हम नागपूर के परसिद डॉक्टर और हॉस्पिटल आशा हॉस्पिटल जो काम्टी रोट नागपूर में है तो आएए हम बात करते हैं डॉक्टर राजेंद्र अगरवाल जी से जो हॉस्पिटल के डारेक्टर है और उनसे जानना चाहेगे कि एक गरीब अगर बीमार होता है तो वो इलाज अपना प्राइवेट हॉस्पिटल में नहीं करा सकता नमस्कार TNA 24 न्यूज में फिर एक बराप्पसवागत है मैं हूरियाश शे मरीज चाहे कोई भी हो और उसके परिवार वाजे अगर मरीज को बचाना चाहते हैं तो उससे सबसे पहले भगवान का नाम लेते हैं इसके बाद भगवान के बाद नाम आता है डॉक्टर का डॉक्टर को भी भगवान के रूप में ही देखा जाता है आज हमारे साथ आशा होस्पिटल के राजेदर अगरवाल जी है जो M.D. है M.D. डिरेक्टर है वो हमारे साथ है हम कुछ तत्थों बात करेंगे इलाज के मामले में किसी गरीब को अगर किड्नी, स्टॉल, बहुत सारी बीमारिया है और वो इलाज कराना चाहते हैं तो डॉक्टर साब से वो फाइदित मुचेगे वो जानना चाहेगे हम के गरीबों के लिए कौन कौन से इसकी में गरीबों को इलाज किया जा सकता है या उसकी क्या सूरत है जिसकी मज़े से गरीब लोग लाखो, अख़ारों रुपए, करोडों रुपए नहीं लगा पाते हैं हमारे देश में गरीबी का ज्यादा इस्थर देखा जा रहा है इसी कारण देश और दुनिया में इस्थर गिरता जा रहा है लेकिन जब बीमारी कोई आती है बीमारी जब लगती है तो उसमें ये नहीं देखा जाता कि कौन गरीब और कौन अमीर है ऐसी सुरत में हमें डॉक्टर ही नजर आते हैं, डॉक्टर भगवान का रूप होते हैं, तो मेरे साथ है राजेंद्र अग्रवाज जी जो आशा होस्पिटल के डिरेक्टर है, और यह आशा होस्पिटल का है, वो भी मैं आपको जानकरी देदू, महाराश के नाधपूर में क काम्टी रोड पर यह आशा होस्पिटल है, जो अपने कारे के लिए काफी परसिद्ध है, और बड़े-बड़े ऑपरेशन यहां से होकर पेशन अच्छे जाते हैं, तो आई हम बात करते हैं डॉक्टर साब से, डॉक्टर से आपका TNN 24 न्यूज में बहुत-बहुत स्वा दे रहा हूं, और हमने इस होस्पिटल में अनेको गरीबों मरीजों का विश्ट बहुत सारी राजिव की जो स्कीम से हैं, गौर्मेट स्कीम से और प्रधान मंत्री जानारवपी योगना है, उसके मात्यम से हम लोग बहुत सारे मरीजों का इलाज कर चुके हैं, पिछले और मरीजों का इलाज किया है। तो उसको कुन सी स्कीम देते हैं ऐसे अनेकों कि सब के मरीज होते हैं और अनेकों कि सब की बीमारियां जो बीमारियां इन यूद्णाओं में आती है जैसे विद्यकी एंजियोप्लस्की बाइपास सजरीज वॉर्ड विप्लेस्मेंट ये सामानिता देर लाग से पांच निशुद एड्मिशन करके और उनका इलाज करते हैं उसी तरह जो कैंसर के मरीज होते हैं जिसमें वो ऑपरेट किया जा सकते हैं ऐसे भी मरीजों का अनेकों मरीजों का हमारे यहां वांवे से कैंसर सर्जन आते हैं वो इसका इलाज करते हैं साथी साथ कईयों प्रोस्क्र प्राइवेट में वह भी इस योगना के अंतरगत हम लोग करते हैं और हमने और हमने मोर देन हंड़ेड बाइपास सर्जनी किये हैं करीबन साथ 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 वाल रेप्लेस्मेंट किये हैं और अनेको एंजयोप्लास्टिस हमारे हॉस्पिटल में कॉंप्लेक्स एंजयोप्लास्टिस में हमारे हॉस्पिटल में इस योगना के अंतरगत हुई है उनकी चहरे की चमक एक निशीवी डिफरेंड होती है जो हम बता भी नहीं सकते अंदर से और आशिवार देते हैं क्योंकि यह कभी पॉसिबल नहीं होता कि जो जिस कॉस्ट में अब यह जिस रूप में इस हमा मिल रही है वो उनके बस की बात हो क्योंकि आज के जमाने में महुत से लोग अपना दिन भर कई मजूरी करके अपना रात में राशन पानी ला करके अपना गुजाल बुजर बसर करते हैं लेकिन इस योजना के और इस योजना के अंतरगत य किरी में रखना पड़ता है या करज में जाते हैं और उसके बार में खुदकशी का कारण बनते हैं तो निशित रूप से यह जो योजना लाई है सरकार में हज्जाव हज्जावा लोगों का बहुत ज्यादा फाइदा हुआ है और हमें खुशी है कि हमें प्रभू ने इस बनाया है कि हम इस युद्ना के अंतरदत उन तक के लाभ पहुंचा सके मेरी आप टीनन टीवी 24 से विनंती है कि ज्यादा से ज्यादा मरीजों तक यह मैसेंच पहुंचा है जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग इस युद्ना का फाइदा होता से कि सर मेरा एक दो सवाल एक स कोई गरीब बहुत सारे लोगों को ये जाता है ये लोग बोलते हैं कि अगर प्राइवेट हस्पिटल में गये तो काफी खर्चा आएगा और उसके कारण वो लोग नहीं जा पाते कहीं और जाके इलाज कर लेते हैं जो में वह हस्पिटल हो गई या सरकारी हस्पिटल में चल डाइब और जादा से जादा लोग इसका फाइदा उखाएं यही मेरी अप्रिक्षा है यही मेरा कहना है बीपी महात्मा फुले में कितना इस कार्चिशन देते हैं महात्मा फुले वार प्रधानों के जन आरोगी विवना जो है उसमें मरीश से कुछ भी पैसा चार्ज नहीं किया जाता है निशुल्क कुन कुन सी योग नाव में निशुल्क है कि जुसमें जो अधार विमारियां का निदान होने के बाद में उस विमारी को जब निदान हुझाए और इस निदान हो जाता है कहीं हमार इमर्जेंसी में भी नमर्स लेने परते हैं जैसे कि एधी पेशन्ट को हार्ट अटेक आया है हार्ट अटेक में एंजियोग्राफी करने के बाद में यह मादम कोड़ा कि उसको लीजन है उस लीजन को तुरह आवशकता है तो इसमें ETR लेकरके उसका मरीज कर तुर इसमें पेस्मेकर इंप्लाइशन भी है इसमें वैल रेट्समेंट भी है जैसा कि मैंने आपको बताया कि टी वार पी जो कि प्रोस्क्रेट की ग्रंती बढ़ जाती है और साथी साथ में गैंसर की मारीजोगा जो अपरेबल केसे से उसका उसका भी ऑपरेशन हम लोग करते ह है किड्नी के ऑपरेशन करते हैं उसके बाद में कैंसर कर नहीं रिप्लेस्मेंट भी जिस इतना में दिया है उस इतना के अंतर न हम वारी जो को फाइदरी पोछा कि कहा जाता है कि इस प्रेवेट हॉस्पिटल में जाने से लोग कत्राते हैं कारण कि हजारों लाखों रु है जहां गरीबों की मदद के साथ साथ केरफुल पूरे ध्यान के साथ उनका इलाज पर भी ध्यान रखते हैं तो यह है थे हमारे साथ में ड़कुन राजेंद्र अग्रवाल जी जो यहां के डाइरेक्टर है और उन्होंने वादा किया है टीनन 24 न्यूज से कि वो आने वा माराठी में पूछे इंजो प्लस्टिक जाली गया कसी का जाली जाती क्रशा वाटू रखा यह ना गाए कौंते होस्पिटल मत आए तुमी अशा होस्पिटल अचा होस्पिटल मत है पाशी के कशा गाय खर्चाहला गया जाती है अब और नाम चंदरकांत खर्देडे मेरा नाम चंदरकांत करदेडे में योतमाज जिल्डे से आया हूँ और मैं यहां आशा होस्पिटल में मात्मागंधी योजना के अंतरगता में पूरा नीशना मिली है और ऑपरेशन्व पूरा फ्री मिय हुआ है और कोई दिक्कत नी को इस अवको इस अउस्पिटल का एडरेस्स किसे दिया था किसे प्रदी आता यहां के डाक्ट्रों ने यहां के अपके साथ ने उनको वेवार कैसा रहा है सभी ने अच्छा वेवार दिया, या पे जितने भी स्टाफ है, सभी ने अच्छा देया, या कि सिस्टर तो इतने अच्छ है, कि औलत दिन बर उनको फुर्षत भी नहीं मिल दी, इतने अच्छ है, अच्छे, ये बताई, ये रोल, जैसा कि मनें कहा कि हम लोग आशा होस्पि पर किया जाता है किस तरीके से पेशन्टों की मदद की जाती है तो हमारे साथ एक पेशन्ट के रिलेटु है सहीद सहीद सहाब जो छिनवाला से है आई यह मुम से भी बात कर रहते हैं कि क्या हो रहा है कैसे आप यहां इतने दिनों से है और आपके साथ में किस तरीके से आप पिर दूसरा बात मेरे को इस्टेशर से लेने के बाद मेरे फाइल पूची गई उनको पसीना निकल रहा था था जो रहा हूं पसीना निकल रहा हूं मेरे ससर्क मैरे पेशन की बात कर रहा हूं मैरे सकूर से सब्सक्राइब पसीन है और मेरे साथ बाजीया खड़े हैं मैंने उनसे कल गुजारी सकार्शाइब संभारा जलते जल तो सर ने भी मेरे को बोले सर आपका हो जाएगा बेज़ता मुंपे दर रही नहीं मेरे को यहां कोई पिरकार की तक्नीब नहीं लगी, मेरे को यहां पर बहुत अच्छा और बहुत बैतर अस्पताले मेरे हैं। अरी शिमान इसकी में आपके ससुर का उपरेशन होगा, कितना खर्चा है। कुछ भी नहीं, एक रुपे भी नहीं, और किसी ने कोई मांग नहीं, ना छोटे से लेकर न बड़े तटके, और सब ने इज़त दिया है। और हम चनवाड़ा वासी और कमल नाजी के तरफ से मुक्यमंत्री हमारे चनवाड़ा के जले के हैं। यहां के अभारी हैं, और बहुत बहुत दन्यवाद यहां के लोगों को और हम दिल से यहां प्छिजट करते हैं इस पीटल की हम पो पहले हैं। अगर मेरो का आधे पहली बार जहां पर कुछ ऐसा लगा है किया है, यहां पर जो इजद मिलना चाहिए, वो इजद पेशनटर को मेल रही और मेरो को नहीं है, यहां पर और भी क्या है. जहां लोगों को ओपिनियन भी हम लोग लेते हैं और आप तक पहुंचाते हैं तो देखते रिए टीनन टोटीफोर न्यूस दियाशे के साथ मैं जैहरी सिंग ठाकुर इस हॉस्पिटल में पिछले अठरा साल से जुना हूँ हमारे हॉस्पिटल में महत्मा गांधी, जिवंदाई, योजना और आइस्मान योजना के तहट गोर गरीब का इलाज निसुलक होता है हार्ट सरजरी, इंजो प्लास्टीक, बाइपास, रोड एक्सिडेंट उसके अलावा हमारे हॉस्पिटल के रेट और हॉस्पिटलों से कम भी है और कई गोर गरीब जिनके पास और सिवधा रहती है उनके लिए भी हम लोग डिसकाउंट देते हैं और एक यह आसा होस्पिटल ऐसा है जहांके लोगों की निरासा खतम हो जाती है और एक आसा जागरत होती है और यह हमारी आसा होस्पिटल की यह सेवा दिन दुनी राज चोगने हमेशा होते रहेंगी ऐसा मैं अपिल करता हूँ